दे केरल स्टोरी फिल्म जो सच्ची घटना पर आधारित है इस फिल्म को धर्मेश जोशी द्वारा फ्री स्क्रीनिंग मुंबई के कांधी वली रगुलीला मौल में रखी गई इस दोरान खुद भाजपा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ प्रकोस्ट उत्तर मुंबई गुजराती विभाग के संयोज़क अध्धक्ष धर्मेश जोशी ने अपने तारा मा चारिटेबल ट्रस्ट प्रधानमंत्री आत्म निर्भर भारत के राश्ट्री कारेकारिनी अध केरल स्टोरी फिल्म के प्रसारर का कारेकरम आयोजित किया फिल्म में दिखाई सच्छाई को देख उपस्तित बेटियों ने जैश्री राम का नारा लगाते हुए यह प्रण लिया कि वे इस फिल्म के बारे में अपने मित्रों को भी बताएंगे और उपस्तित छात्राओं ने उनको इस आसामाजिक व्रत्ति से अवगत कराने के लिए धरमेश जी एवम उनकी सारे टीम का आभार व्यक्त किया जैश्री राम भारत बादा कीजिए देखे सबसे पहले यह पिचर दिखाने का सबको जो हमारा मेन उद्दश्य यह है कि आज जो फैक्ट हो रहा है इस समाज के अंदर उसको हमको किस तरह से रोकना चाहिए आज जब से सत्ता में भाज़ा पाई है उन्होंने हिंदुतों क नारा लिया है उसका रीजन जाकता रीजन आज आज आपको यह केरला स्टोरी के अंदर आपको दिखाये जाएगा फिल्म के इसाथ से दिखाये जाएगा कुछ चीजे इसमें हिडन की है कि पब्लिक को और थेष्ट ना पोचा मगर इतनी इतनी मोवी जो दिखाई है उसके पहले तो इसके बारे में आप सोची है कि आज हमारे पास हमारे हिंदुतुव में कितने स्पिरिचल लीडर से जो आपको नौलेज देते हैं हर एक चीज़ के चोटे से चोटी चीज़ का नौलेज देते हैं देखिए जब से मोधी साब आये है तो अब से यही बोले कि यह है लगायी गलत है मोधी साब हारे जो काम करते है वो गलत ही है विपक्षमें बेठा हम क्या करें इंके पास काम क्या है डेवलपमेंट व driven को अगर है हों है की। तो उसके अंदर उनके पास कुछ काम नहीं बचाए, CY गोटा लेके, आप दिली में देखे कितना बड़ा गोटा लाचल रहा है, कोई पेदल यात्रा कर रहा है, भारत जोड़ो यात्रा कर रहा है, जब भारत कभी तूटा ही नहीं था, तो उसको जोड़ने का काम कौन कर रहा है, कोई बेटके, कोई PCM कहीं अपने बियार स्टेट में बेटके, अब अजरबाशन दे रहे, गुजरती थाग है, भाजपा पाइच से लेके चली गे तो क्या है, इन लोग के पास काम किया है, अगर आप डेवलोप्मेंट करोगे, समाज के बीच में, जन्दा के बीच में, उनको अच्छा करिये करके दोगे तो जैसे भाजपा आती है, वैसे आपका भी सक्ता आएगा, आपकी भी खुडशी आएगी, मगर आपको विपक्स के अंदर ही जाके बैटके सिफ बोलते हैं, टांगी खिष्टी हैं, जो काम कर रहा है, तो जो काम कर रहा है, वो बेशक आगे बढ़ेगा, अच्छा, आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है, ये मोवी के अंदर, टिकेट के अंदर इखा हुआ है कि 18 प्लस, मैं ये चाहता हूँ, कि ये 18 प्लस नहीं, 14 प्लस होना चीए, तुकि जो भी कोले स्टुडेंट गल है, उनको ये मोवी दिखानी चीए, और आज की ता इतना जादा एडल्ट नहीं है, जो हमारे ओटिटी प्लेट्फॉम पे आता है, उससे जादा एडल्ट नहीं है, तो मैं चाहूँगा कि बच्चीों को ये खास पोर पे दिखाना चीए, ना के हिंदुस्तान में, बलके ओल ओवर वर्ल्ड में ये दिखाना चीए, क्योंकि दर्म हर एक जगा पे, तो उनकी बेटिया, बहु बेटिया के से बच सकती है, वह इसके अंदर ये दिखाया है, तो कि केरला के बारे में बहुत टाइम से सुनने में तो आ रहा है, जैसे मुझे थोड़ा वील्स बगेर देखना है, बीकर पोलिटिक्स में ज्यादा इंपर इसे तो ये सब देखती हूँ, सुना थो था कि केरला मोस्ट ओफ 99 परसन अभी इसलामिक स्टेट बन चुका है, बट ये स्टोरी देखने के बाद ऐसा लगा कि हर एक को, हर हिंदुस्तानी को ये मुवी देखनी चाहिए, किस तरह से हम बच्यों का ब्रेंगोश कर के, हम कह ह According to the volume गया दिखने लेके जा रहै है, ये मुवी दो कि नगी जा रही है लगा क्या अजय लगा नगी है कि हमारा सनातन दर्म क्या है, हम किस नॉलेज को लेके चल रहे हैं, वो हमारे बच्चों को पता ही नहीं है. किस तरह से इन बच्चियों का ब्रेंवोष करके उनको नर्प में दखिला जा रहा है. कॉन सी मुवी देखे हैं, केरला के लेटर एक मुवी ते इस मुवी को देखकर क्या सुझी, कैसी रखिश रहे हैं? पाल, आपाल, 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 आपाल एक रहा प्यां के लोग रहा नैंगे लिए अपने खाए मैधी और अपने घ्या ने बहुत ही अच्छा था स्टोरीबी और इस आपने के लिए मिलता है कि यह मुंबई में और केर्ला में हर जगे पैसा सब वह रहा है आपको नाम जानना चाहोंगे? खुशिशान है कौन से मोवी लेख जाएगे? दिक एला मुखा दिक नू लगा कि आपके इस film देख जाएगे? ये बहुत अच्छी थी इंट्रेस्टिंग थी देखने में अच्छा लगा आपने लाइफ पहले लिए पर एक देडर में कभी गई नहीं है तो इसमें हमें ये सीख मिलके कि खुच से को खुच सीखो लहम क्या करें हमारी रोस हमारी लाइफ खुच से जलो किसी की सुनू उमार कॉन सीख में देखे आज आपने कैला क्या लगा इस फिम से क्या सीख मिली क्या अच्छा लगा क्या बुरा लगा इस फिम ये फिछ तो इंस्पारिक तो है पर अगर जात्पात प्र बहुत सारे लोग भो उठारे आज के रहला स्टोरी देखिये है और जरमेश जोशी जो की और माच रिडिवल ट्रस्ट के अद्यक्स चैर्मेंड के पर संहाँ और भारतियस जंता पार्टि बैकी पचाओ बैकी पड़ाओ प्रकोष के अद्यक्स और संहियो चेंपी है उन्होंने आज जो ये फिन बच्चे लोग को दिखाई, यह सारे सब को दिखाए और यह बहुत ही अच्छा प्रयास है कि कि कराला स्टोरी उस्टोरी तोरी के माद्यम सब्द्धा कर टरा जो फीर बनाई है जो एक तल बहुत बड़िया बनाई है बहुत बदा बैसेगा है। मुझे लगता है हर नौब आपको एक फिल्म खानी चाहिए अपनी वच्चिहों को और पहले अपना ध्रम का ध्यान देना चाहिए और ये फिल्म लागए देखाना चाहिए कि देखो ये चुछ रही है और प्रेक्टिकल बात है तो आप ये देख के समझो कि क्या करना वेट कर रही थी कि ये स्वं घप तेखर में आएगी और कब मुझे देखने का मॉका मिले और इसे माहूल में आप ये फिल्म देखने का कि मोका मिला है और फिल्म खतम होने के बाद भी आई वस जॉंबी सट्ट घड़ले ला घटना वर आधरी थी केरला स्टोरी आहे और अंगाला शाहरे आले माझे कारण की मला पड़ महाईती नहों तुमी पन खूप एक्साइटे होते हैं जवा कारा में चाहिटे पर प्रस्चाम आते मां तुन धर में जोशी दाता ने सांगित लगी आप लेल अपर आप लेगी परन्तों खूप एक्साइटे होते में जवा जवा जी मुवी स्टार्ट जाली आणि जो स्टार्टिंग से तानी जव सीन ताख लाकी महिलाना स्रेक्स करना सटीपन जबर्दस्ति के लिए जाते हैं सगर मज़े थे खुब सुकीचा है जा पने लिग श् आज हमने देखी केला स्टोरी जो बच्चों के उपर है पड़ी अच्छी है इस फिल्म को यह फिल्म देखना बहुत जरूरी है मैं हिंदू के बारे में अभी कुछ नहीं कोलूगी क्योंकि हम लोगों का एक पब्लिक से रिलेशन ऐसा होता है कि हम लोग को सब प्यार देते हैं और में बात हिंदू या मुस्लिम कर रहे हैं उससे पहले आपको अपने बच्चों को यह बताना आप सब लोगों का वेशो इस अधयाले में हम अपने बच्चे को भीजे किसी के बच्चे को आसता कि त Edinburgh मंत्री आद है किसी के संस्कृत के दोς लोगs लोग आदे लेकिन बुद मॉर्क्ष नाइपा यह सब् shifts आगर आप अपनी संस्कृत तो भूलते जाएंगे तो और पिस्ट कह होगा हमार मुझे तो काफी अथेंटिक लगी और सबसे पहले तो मैं दन्यवाद देना चाहूं जी बेटी बचाव बेटी चड़ाओ के राश्ट्री अध्यक्ष के लड़कियों के लड़कियों के लिए उन्होंने यह स्पेशल स्क्रीनिंग करवाई फौद स्कूल गोई जो टीनेजर होती हैं और कॉलेज की लड़कियों के लिए जिसमें बहुत सारे बच्चों ने पाटिसिपेट किया बहुत सारी गल्स आई हुए आप यहां पर देख रहे हैं जो हमारे देश का इक ज्वलन्त गुद्दा है धर्मानतरण, कन्वर्जन, यह कन्वर्जन कैसे उनका ब्रें में पस जाती है उसके बाद उनका क्या बुरा हाल होता है यह देखने के लिए हम आज यहां पर केला स्टोरी सभी को लाइथ है बहुत अच्छी स्टोरी थी क्योंकि मेरी बेहन में से 6 साल बढ़िया ना इम 18 सो सबसे जादा मैं रिलेट कर पाया है थे सेम एज लिग गल्स इस सो इसमें से मेर को समझा कि इडिस नॉट अब रिलिजिए इडिट अबट एडिवा इस चीज को बोलुगा कि लड़कियों को दिखाव यह दिखाव कि लड़कों कि अजूर जोग इसमें सेक्स एक्र ना भी एक यह होता है कि मतलब एक सीन मैंने अब याद आद है इसको भी बहुत जादे थाम होना ची अपने डिसीजन के होको